हेलो स्टूडेंट, आज की इस video में हम आपको sumitranandan pant ji ka jivan Parichay और sahityik Parichay लिखना बताएंगे कि आप बोर्ड एग्जाम में किस प्रकार से जीवन परिचय और sahityik Parichay लिखेंगे ताकि आपका एक भी नंबर ना कटे। तो स्टूडेंट ध्यान से समझ लीजिए, जीवन परिचय सबसे पहले हेडिंग डालेंगे और इसमें लिखेंगे प्रकृति के सुकुमार कवि sumitranandan pant का जन्म सन 1900 ईस्वी को अल्मोड़ा जिले के कौसानी नामक ग्राम में हुआ। तो स्टूडेंट इतना आपको ज़रूर याद रखना है कि सन 1900 ईस्वी को अल्मोड़ा ज़िले के कौसानी नामक ग्राम में इनका जन्म हुआ। इनके पिता का नाम श्री गंगादत्त पंत तथा इनकी माता का नाम सरस्वती देवी था। ये अपनी माता पिता की सबसे छोटी संतान थे। पंत जी की प्रारंभिक शिक्षा उनके गांव की ही पाठशाला से हुई। इन्होंने संस्कृत, अंग्रेजी तथा बंगला आदि भाषाओं का गहन अध्ययन किया। इन्हें चिदम्बरा पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार तथा भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म भूषण की उपाधि से सम्मानित किया गया। पंत जी 28 दिसंबर 1977 ईस्वी को परलोकवासी हो गए। अब स्टूडेंट अगली हेडिंग sahityik Parichay डालकर इसमें लिखेंगे पंत जी गंभीर विचारक तथा उत्कृष्ट कवि थे। इन्होंने सौंदर्य को व्यापक अर्थ में ग्रहण किया है, इसीलिए इन्हें सौंदर्य का कवि भी कहा जाता है। अब स्टूडेंट इनकी हम रचनाएं लिखेंगे। पंत जी ने अनेक काव्य ग्रंथ लिखे हैं। कविताओं के अतिरिक्त इन्होंने कहानियाँ, उपन्यास और नाटक भी लिखे। रचनाएं में इतना पॉइंट लिखने के बाद में आपको इनकी रचनाएं लिखनी है जो कि इस प्रकार हैं: स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूल, अतिमा, कला और बूढ़ा चांद, लोकायतन, किरण इत्यादि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। तो स्टूडेंट यदि आप इस प्रकार से बोर्ड एग्जाम में लिखकर आते हैं तो आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा। तो स्टूडेंट video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।